दोस्तों मुझे उमीद है कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों अब हम एनेलेसिस करेंगे निफ्टी फिफ्टी का कल के दिन होलेडे रहने वाला है पर्सों को मार्किट ओपन होगा और उसी दिन एक्सपायरे भी होने वाली है यानि कि हमारे लिए मार्किट को मुमेंटम को समझना काफी जरूरी हो जाता है यहाँ पर कुछ और चीज़े हमें मार्किट में दिखाई दे रहे हैं जैसे कि आपको दो लेवल बताय गए थे 17,200 और दूसरा लेवल बताय गया था 16,800 इन दोनों लेवल का अमनी discussion किया था यह बताया गया था अगर 16,800 का breakdown दे दिया और price नीचे sustain कर गया तो आपको Nifty 50 में और जादा negative momentum देखने को मिलेगा लेकिन अगर 17,200 का आपको breakout मिल गया और price उपर sustain कर गया तो आपको एक positive momentum फिर से Nifty 50 में देखने को मिलेगा यहाँ पर हमें आज क्या देखने को मिला आप अगर आप आज देखेंगे एक gap up opening आपको देखने को मिली और जो हमारा 17,200 का level है इसका breakout मिल चुका है यहाँ पर आपने देखा और अब हमें यह देखना है साइज सस्टेन होने देना है क्योंकि यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है ज़्यादा कोई खास momentum नहीं आया है 17,200 का breakout मिलने के बाद आपको sideways momentum देखने को मिला है और मैंने आपको एक बात हमें साब बताईए कि जब भी किसी important level के पास market जाएगा यह तो buyers चाहेंगे कि उसका breakout देके उपर चला जाए sellers चाहेंगे कि breakdown देके नीचे चला जाए और उस वज़े से वो sideways हो जाता है उसी zone में उपर नीचे गूमता रहता है वो ही situation आपने आज देखी आपको भले यह gap up opening देखने को मिल गी अच्छी कासी gap up opening देखने को मिली और market ने एक range भी आपको दिखाई लेकिन उसके बाद कहीं ने कहीं आप देखेंगे market आपको sideways zone में जाता हुआ दिखाई दिया तो अब हमें इंतजार क्या करना है 17,200 का breakout मिलने के बाद price sustain होता है कि नहीं यह देखना है breakout हमें मिल चुका है क्योंकि अगर क्या हुआ अगर market वापिस से इसका breakdown दे के नीचे आ गया तो फिर से हमारे लिए 16,800 फिर से एक important level बन जाएगा जो कि पहले से एक important level बना हुआ है market इसे approach करने की पूरी-पूरी कोसिस करेगा आले कि उससे पहले भी काफी support दिखाई दे रहे हैं लेकिन एक important level यही रहने वाल है 16,800 बागी का जिस तरीके से market momentum करेगा हम आपके साथ discuss करते रहेंगे तो फिलाल हमारी कहां पर focus होना चाहिए अब जो मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ मैंने एक बात और बताई हुई है कि अगर कोई resistance जो ने उसका breakout मिलता है तो वो support की track करता है और जितना मजबूत वो resistance है possibility है उतना ही मजबूत वो support भी बन जाएगा यहाँ पे 17,200 हमारे लिए resistance बना होता आपने देखा यहाँ पे मैं एक line draw कर देता हूँ अब breakout मिल गया support बन गया अब बात यहीं पे खदम नहीं होती क्योंकि अगर मानलो market ने आपको negative momentum दिखाया या gap down opening दे दी तो पहला support यही हन होने वाला है 17,200 क्योंकि जो मजबूत resistance बना हुआ था अब वो एक मजबूत support की तरह काम करेगा और अगर इसका breakdown मिल गया तो फिर से यह एक support की रूप में फिर से एक resistance की रूप में आपको यह दिखाय देगा यहाँ तक जो चीजे मैंने समझाई हो clear है की नहीं अब यहाँ पर एक बात इमानदर इसे आपको comment करके बताने है कितने लोगों को यहाँ पर कोई pattern नजर आ रहा है मेरे बताने से पहले मैं आपको दिखाऊंगा कौन सा pattern दिखाय दे रहा है कितने लोगों को दिखाय दे रहा है इमानदर इसे comment करना है अभी मैं आपको आगे pattern दिखाता हूँ कौन सा pattern यहाँ पे दिखाई दे रहा है अब कितनों को दिखाई दे रहा है अब मैंने draw कर दी अब कितनों को दिखाई दे रहा है अब इसे देखो मैं इसे थोड़ा सा zoom कर देता हूँ अब यहाँ पे कोई pattern दिखाई दे रहा है कि नहीं या अब कितनों को दिखाई दे रहा है, इमानदार इसे कमेंट करना, किसने मेरे से पहले ये पैटरन ड्रो कर लिया था, यहाँ पे हमें क्या मदद मिल रही है, एक तो हमें रजिस्टेंस जोन का पता लग रहा है, दूसरा हमें सपोर्ट जोन का पता लग रहा है, तीसरा हमें market की एक range का पता चल रहा है, क्योगए अगर यही range market में फोलो हुई, चलो हम सारी चीज़ों का detail में discussion करते हैं, अगर मान लो यही range market में फोलो हुई, तो हमें buying opportunity ढूणगी है, मैं फिस repeat कर रहा हूँ, अगर यही range फोलो हुई, selling opportunity कितने भी बहतरीन मिल रही हो उसे avoid करना है पहली चीज समझ में आगी दूसरी चीज पर focus करो दूसरी चीज हमें क्या दिखाई दे रही है अगर इसका breakout मिल गया और price उपर sustain कर गया तो हमें मिलेगी buying opportunity यहाँ पर और अगर इसका breakdown मिल गया तो support कहाँ पर बनने वाला है 17,200 पर पहला support बनेगा अगर उसका breakdown मिल गया तो फिर आपको एक बहतरीन selling opportunity मिलेगी यहाँ पर मैंने आपको क्या समझा है समझ में है कि नहीं और यह कौन सा pattern है वो भी मैं आपको बता दू 4 patterns मैंने आपको बताए हुए triangle वाले pattern आपको बताए गए है trend line से मिलके बने हुए pattern आपको बताए गए है और parallel line से मिलके बने हुए pattern आपको बताए गए यह जो pattern दिखाए दे रहा है दो trend line से मिलके बना हुए उपर आपको resistance line दिखाए दे रही है नीचे आपको support line दिखाए दे रही है तो यहाँ पर हमने तीन चीज़े समझी, पहली अगर मार्केट ने सेम ही रेंज फोलो किया, आपको यह आगे ड्रो कर लेना है, तो आपको बाइंग अपोर्चनिटी ढूंड़नी है, सेलिंग अपोर्चनिटी इसको अवोईड करना है, अगर मिला इसका ब्रेक आउट, तब बाइंग अपोर्चनिटी ढूंड़नी है, अगर मिला इसका ब्रेक डाउन, तब सेलिंग अपोर्चनिटी आपको मार्केट में देखनी है, और अगर 17,200 का ब्रेक डाउन मिल गया, तब तो बहतरीन एक सेलिंग अपोर्चनिटी मिलेगी, डिपेंडिंग ओन वोल्यूम कै तो गलती से भी ट्रेडिंग मत करना, या सेलिंग पोजिशन बना के मत बैठ जाना, क्योंकि वो एक तरह का ट्रेप क्रियेट किया जाएगा, आपको ये दिखाने की कोसिस की जाएगी, कि आपको ब्रेक डाउन मिल रहा है, या मार्केट में नेगेटिव मुमेंटम दिखा दोनों ही सिच्वेशन पर जो मेरे रजिस्टेंस नजरा रहे, 17,350 पर हमें अगला रजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे 23rd को भी हमें सपोर्ट देखने को मिला था, अगर इसका ब्रेक आउट मिलता है, उसके बाद जो मेरे रजिस्टेंस नज 17,500 पे वो 17,450 पे हमें अगला resistance दिखाई दे रहा है यहाँ पर 23rd को यह आप देखेंगे मार्किट ने एक अच्छी-कासी रेंज भी दिखाई थी और एक pattern भी form किया था और इसका breakdown दिया था और आपको एक selling opportunity भी create होती भी दिखाई थी ती यहनकि पहले भी level काफी important रह चुका तो आपने दो resistance देखे उप और की तरब 17,350 और 17,450 वहीं पर बात करें अगर आपको gap down opening देखने को मिली या फिर flat open होके market ने आपको negative momentum दिखाया दोनों ही situation पर जो में support ने जरा रहा है 17,200 पर आपको यहाँ पर support देखने को मिल रहा है आज की दिन भी आप देखेंगे support रहा है उससे पहले आप देखेंगे resistance 27 और 26 को भी देखो resistance हलाकि 17,200 को तो discuss करने की ज़रूरत है नहीं आप इसे पहले से ही जानते हैं क्योंकि हम का करता हूँ दिखाई देगा अगर इसका breakdown मिलता है अगला support 17,100 पर दिखाई दे रहा है इसका भी discussion करने की ज़रूरत नहीं है इसके बारे में यह आपको पता है लेकिन मैं आपको एक हलका overview दिखा देता हूँ 3rd October को आप देख सकते हैं आप पर resistance देखने को मिला 30 September को देखो आपको दो red line दिखाई दे रहे है उपर लेवा लाइन की बात करने की 17,316 नीचे लेवा लाइन की बात करने की 17,227 यहाई पर आप देखेंगे अगर market आपको इस zone में दिखाई देता है आपको market में कोई भी position नहीं बनाने चाहिए आपको market को just observe करना चाहिए अगर मिलता ह आपको इसका breakout price उपर sustain करता है तो आपको मिल सकती है buying opportunities उहीं पर अगर मिलता है आपको इसका breakdown price नीचे sustain करता है तो आपको मिल सकती है selling opportunities इसी इसका आपको दिहान रखके चलना है अब उपर की तरफ क्या level रहेंगे नीचे की तरफ क्या level रहेंगे इनका discussion करते है हम pivot point की मद अगर आपको इसका breakout मिलता है, जो में दूसरा resistance दिखाई दे रहा है, यह 17,449 पर दिखाई दे रहा है, अगर आपको इसका भी breakout मिलता है, जो में तीसरा resistance दिखाई दे रहा है, यह 17,495 पर आपको तीसरा resistance यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वहीं पर बात करें, 50-50 में अगर आपको देखने को मिला एक negative momentum, ऐसे इस्तिति में जो में पहला support नज़रा रहा है, यह 17,212 पे नज़रा रहा है, अगर इसका breakdown मिलता है जो में दूसरा support नज़रा रहा है, दूसरा support बताने से पहले में आपको बता दूए किसी भी तरह का ना तो कोई buy recommendation है, ना ही कोई selling recommendation है, य यह just educational purpose से बनाए गई analysis वीडियो है, invest करने से पहले आपको अपनी research करने है, अपने investor के सला लेनी है, क्योंकि profit भी आपको होने वाला है, lows की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है, जो यहाँ पर में दूसरा support नज़रा रहा है, 17,113 पे दिखाई दे रहा है, अगर इसका breakdown मिलता है, जो हमें तीसरा support नज़र आ रहा है, यह 17,052 पे आपको तीसरा support यहाँ पर देखने को मिल रहा है, अब एक नज़र हम option chain पे भी डाल लेते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, 6 October के हमने expiry select करकिया, call की साइड हम देखने वाले है, resistance को, put की साइड हम देखन लेक का आपको यहाँ पर open interest दिखाई दे रहा है, वहीं पर बात करें support की, तो 17,200 पर आपको support दिखाई दे रहा है, जहाँ पर आप देखेंगे, 74.4 लेक का आपको यहाँ पर open interest दिखाई दे रहा है, अगर इसका breakdown मिलता है, फिर आप यहाँ पर देखेंगे, 17,100 जहाँ प कर सकते हैं फिलाल इस विडियो को like किजगा चैनल को subscribe कीजगा और bell icon प्रेस कीजगा जिससे आपको आने वाली वडियो के notification मिल सकेंगे फिर मंलेंगे किसी next video में किसी अच्छ content के साथ Thank You